गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, तो कैसे हैं आप सभी? आई होप आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे टॉप 15 करंट अफेयर के क्वेश्चंस के बारे में। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको वही क्वेश्चंस करवाऊंगी जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जिसमें करंट अफेयर के क्वेश्चंस आएंगे तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाला है। तो दोस्तों बने रहे वीडियो के एंड तक, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दे, पास में ही बेल आइकन है उसे प्रेस कर ऑल पर क्लिक कर दे ताकि ऐसे ही वीडियोस की अपडेट आपको डेली मिलती रहे। तो दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए यहाँ पर हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में रक्षा सुरक्षा कोर का सतहत्तरवां स्थापना दिवस कब मनाया गया? तो आंसर होगा 25 फरवरी। हाल ही में रक्षा, रक्षा सुरक्षा कोर का सतहत्तरवां स्थापना दिवस 25 फरवरी को मनाया गया है। नेक्स्ट, हाल ही में भारत और किस देश के बीच वाणिज्य दूत स्तर का ग्यारहवां द्विपक्षीय संवाद हुआ है? तो आंसर होगा अमेरिका। नेक्स्ट देखिए यहाँ पर, हाल ही में राष्ट्रीय सार्वजनिक स्वास्थ्य भारत सम्मेलन 2024 का आयोजन कहाँ किया गया है? तो ये आयोजन कहाँ किया गया है? दिल्ली में, राष्ट्रीय सार्वजनिक स्वास्थ्य भारत का सम्मेलन। नेक्स्ट, हाल ही में कहाँ के एथलीटों ने दुनिया की सबसे ऊंची फ्रोजन लेक मैराथन जीती है? तो आंसर होगा भोपाल। भोपाल के एथलीटों ने दुनिया की सबसे ऊंची फ्रोजन लेक मैराथन जीती है। नेक्स्ट, हाल ही में पर्पल का आयोजन कहाँ किया गया? तो आंसर होगा नई दिल्ली। नेक्स्ट, हाल ही में कुमार साहनी का निधन हुआ है, वे कौन थे? तो जो कुमार साहनी है वो कौन थे? डायरेक्टर। नेक्स्ट, हाल ही में किस विश्वविद्यालय को यूजीसी से श्रेणी फर्स्ट का दर्जा मिला है? तो बिहार केंद्रीय विश्वविद्यालय को यूजीसी से श्रेणी फर्स्ट का दर्जा दिया गया है। नेक्स्ट देखिए यहाँ पर, हाल ही में एशियाई ट्रैक साइकिलिंग चैंपियनशिप 2024 कहाँ शुरू हुई? आंसर होगा नई दिल्ली। हाल ही में नई दिल्ली में एशियाई ट्रैक साइकिलिंग चैंपियनशिप 2024 शुरू हुई है। नेक्स्ट देखिए, हाल ही में भारत और किस देश के बीच संयुक्त अभ्यास धर्म गार्डियन का शुभारंभ हुआ है? तो आंसर होगा जापान। हाल ही में भारत और जापान देश के बीच संयुक्त अभ्यास धर्म गार्डियन का शुभारंभ हुआ है। आई होप कि आपको क्वेश्चन समझ में आ रहे होंगे और लग रहा होगा कि ये जो क्वेश्चंस है वो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दें। नेक्स्ट देखिए यहाँ पर, हाल ही में कोलंबिया की सरकार ने किस महासागर में 316 साल पहले डूबे जहाज का मलबा निकालने की घोषणा की है? तो अटलांटिक महासागर ने कोलंबिया की सरकार ने अटलांटिक महासागर में 316 साल पहले डूबे जहाज का मलबा निकालने की घोषणा की है। नेक्स्ट, हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी ने कहा 4150 करोड़ रुपए से अधिक का विकास परियोजना का शिलान्यास और लोकार्पण किया है? तो आंसर होगा द्वारका में। नेक्स्ट, हाल ही में केंद्र सरकार ने सेरोगेसी रूल्स 2022 के नियम में बदलाव किया है। कौन से नियम में बदलाव किया है? नियम सेवन में। नेक्स्ट, हाल ही में किस देश ने 2030 तक 1.5 लह टन हाइड्रोजन उत्पादन का लक्ष्य रखा है? तो वियतनाम ने। वियतनाम ने 2030 तक डेढ़ लह टन हाइड्रोजन उत्पादन का लक्ष्य रखा है। नेक्स्ट, हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी ने कहा संत रविदास की प्रतिमा का अनावरण किया है? तो आंसर होगा वाराणसी। वाराणसी में हमारे जो पीएम मोदी हैं उन्होंने संत रविदास की प्रतिमा का अनावरण किया है। नेक्स्ट देखिए, हाल ही में यूएई सरकार ने भारतीय टूरिस्ट के लिए वीज़ा की अवधि को बढ़ाकर कितने साल कर दिया है? तो आंसर होगा पाँच साल। हाल ही में यूएई सरकार ने भारतीय टूरिस्ट के लिए वीज़ा की जो अवधि है उसको बढ़ाकर पाँच साल कर दिया है। तो दोस्तों कैसा लगा आपको वीडियो? आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। तो अगर पसंद आया है तो वीडियो को जरूर लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। ओके दोस्तों, थैंक्स फॉर वॉचिंग। जय हिंद, जय भारत।